हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम दो दिग्गज कंपनियों को कवर करने वाले हैं और उनका जो टेक्निकल कंडीशन है वो देखने वाले हैं। उससे पहले मार्केट को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में अभी आधे परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल हुआ है। 17,025 पर अभी ट्रेडिंग कर रहा है। देखिए यहाँ तक गिरावट, फिर रिकवरी, फिर गिरावट, फिर रिकवरी, ठीक है। उसके साथ ही गिरावट के बाद रिकवरी, फिर गिरावट, फिर बड़ी रिकवरी और फिर गिरावट, ठीक है, और फिर रिकवरी कर रहा है मार्केट। मतलब ये मान के चल सकते हैं कि मार्केट बार बार 17,000 का सपोर्ट बना रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर बार बार 17,000 का सपोर्ट बना के रिकवरी कर रहा है, लेकिन दोस्तों उसको प्रॉपर तरीके से रिकवर करने नहीं दिया जा रहा है। अब आपको तो पता ही है कि आज हमारे मार्केट में इतनी वॉलेटिलिटी, ठीक है, और इतनी गिरावट क्यों देखने को मिल रही है, क्योंकि दोस्तों आज वैसे तो है एक्सपायरी, ठीक है, एक्सपायरी का सेशन चल ही रहा है, वीकली एक्सपायरी है। उसके साथ ही कल जब हमारा इन्फ्लेक्शन का नंबर आया तो वो हमारे कंट्रोल से थोड़ा बाहर गया मंथ ऑन मंथ बेसिस पे। लेकिन दोस्तों क्यू ऑन क्यू बेसिस पे अगर कंपेयर करें तो काफ़ी अच्छा एवरेज हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों इन्फ्लेक्शन का, ठीक है। अब आप देखने वाली बात यह है कि यूएस मार्केट का या यूएस का जो इन्फ्लेक्शन का नंबर है वो आज इवनिंग में आने वाला है। वो कैसा आने वाला है दोस्तों, और उसके बाद यूएस के मार्केट कैसे रिएक्ट करते हैं और कल हमारे मार्केट फिर कैसे रिएक्ट करते हैं, यह हम आप लोगों को अपडेट करेंगे। तो फटाफट से दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब उन दिग्गज कंपनियों को एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों उस कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो है बत्तीस सौ दस रुपये और लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक डेढ़ परसेंट की गिरावट आज की डेट में देखने को मिल रही है। इसका प्रीवियस क्लोज था दोस्तों बत्तीस सौ अड़तालीस रुपये बीस पैसे। यह ओपन होता है बत्तीस सौ तीस रुपये, हाई लगाता है बत्तीस सौ अट्ठावन और लो लगाता है इकतीस सौ तिरानवे रुपये। इसके साथ ही इसका बावन बिक का हाई देख सकते हैं पैंतीस सौ नब्बे रुपये का है, बावन बिक का लो पच्चीस सौ साठ रुपये का है। पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ तो पाँच दिन में साढ़े तीन परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिल रही है पाँच दिन में, आप देख सकते हैं, ठीक है। एक महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ से मैं यहाँ से लगाता हूँ, ठीक है। ये देखिए लगभग तीन सौ सत्तर रुपये का प्राइस है, यहाँ से यहाँ तक मतलब अपने बावन बिक के हाई से स्टॉक है ना दस परसेंट गिर चुका है। क्यों गिर चुका है दोस्तों और हम किस कंपनी की बात कर रहे हैं यह मैं आपको अपडेट करता हूं। हम बात करें दोस्तों एशियन पेंट की, ठीक है। एशियन पेंट दोस्तों इतना इसलिए गिर चुका है क्योंकि जो क्रूड ऑयल का प्राइस है वो कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। एक बार फिर से मार्केट में क्रूड ऑयल की डिमांड देख, बढ़ते देखने को मिल रही है और जो सप्लाई है वो फिर से कम होते देखने को मिल रहा है, जिसके कारण अस्सी डॉलर पे पहुंच चुका था क्रूड ऑयल का प्राइस, वो अब आ चुका है दोस्तों कहां पर, एक बार फिर से हंड्रेड डॉलर के पास। ये जो बीस डॉलर का जो गैप हमें देखने को मिला ना, जब बहुत अच्छा था, ये इसलिए अच्छा था दोस्तों क्योंकि जब लास्ट ईयर इसी समय पे जब कंपनियों ने दोस्तों इनने क्या किया था, अपने प्रोडक्ट के दाम बढ़ाए थे और उसके तुरंत बाद से दोस्तों क्रूड ऑयल का प्राइस है वो इंक्रीज होना चालू हो गया था। इनको कुछ भी फ़ायदा नहीं मिला था और उल्टा ये घाटे में जा रहे थे। क्यों? क्योंकि क्रूड ऑयल जो है वो इनका सबसे इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है, ठीक है। तो इन्होंने सोचा कि अब ये क्रूड ऑयल नीचे आ चुका है, अब हमें फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि अब इनका दोस्तों मेन सीजन चालू होने वाला है, फेस्टिव सीजन आने वाला है, ठीक है। उसके साथ ही आप बोल सकते हैं कि बेटिंग सीजन आने वाले हैं, तो काफ़ी फ़ायदा इनको मिलता है। तो जिसके कारण दोस्तों क्या हुआ कि ये काफ़ी खुशी बनाने लगे, ये ऊपर भी आ गए, ठीक है, लेकिन क्रूड ऑयल का प्राइस फिर बढ़ गया। तो इनका जो सिर दर्द है या इनका जो टेंशन है वो और बढ़ गया, जिसके कारण दोस्तों स्टॉक में आप देख सकते हैं 28 सितंबर से लेके 13 सितंबर ऑलमोस्ट 15 दिन के अंदर अंदर 10% स्टॉक गिर गया। एवरेज निकालोगे तो लगभग दोस्तों एक दिन में 0.7 फीसदी ये गिरा है, इतना गिरा है, ठीक है, एक परसेंटेज निकालोगे तो। बाकी ओवरऑल का कंडीशन तो आपको पता है कि कितना जोरदार है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई दो राय नहीं है। और आपको ये भी पता है कि ये इंडस्ट्री का लीडर भी देखने को हमें मिलता है, तो ज़रूर आप इसको ऊपर फोकस करिए। अब चलते हैं दोस्तों हम और देखते हैं कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एशियन पेंट का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और डेली कैंडल लगाया है। अब देखिए मैं प्रीवियस में आता हूँ और प्रीवियस में आने के बाद आपको लेवल्स बताता हूँ। देखिए ये वाला जो लेवल आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, ये एक काफ़ी बड़ा डिमांड एरिया देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा स्टॉक ने उस लेवल पे सपोर्ट बताया 2022 से पहले की बात, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए सपोर्ट बनाया, रिजेक्शन बनाया, यहाँ पर रिजेक्शन बना के सपोर्ट लेके टाइम बिताया, ऊपर गया, फिर रिजेक्शन बना के नीचे आया, ठीक है। फिर हम इधर आ जाते हैं दोस्तों अप्रैल मई जून में, यहाँ पर रिजेक्शन बनाया, यहाँ पर बनाया, ठीक है। इसके साथ ही हम आ जाते हैं हमारे इधर, इधर मतलब दोस्तों समय अभी की मैं बात कर रहा हूँ, जब क्रूड ऑयल काफ़ी हेवी मतलब मात्रा में इनको परेशान कर रहा था, तब ये यहाँ पर आए थे, यहाँ पर सपोर्ट लिया और रिकवरी इतनी ज़ोरदार इन्होंने दिखाई दोस्तों, ऐसा लग रहा था इनको जेल में से छोड़ा गया है। तो जहाँ तक भागते बने ये भागे, ठीक है, जहाँ तक भागते बने, लेकिन ये थोड़े देर बाद जाके थक गए। मतलब यहाँ अगर मैं बात करता हूँ तो हज़ार पॉइंट पर जाने के बाद थक गए, और वो थके भी ऐसे एरिया में जो इनका एक डिमांड एरिया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से तो प्रॉफिट बुकिंग हुई, एक साइकोलॉजी नंबर से प्रॉफिट बुकिंग हुई। अगस्त में मतलब इनको ब्रेकआउट मिल जाता है, रिजेक्शन बना लेता है, सपोर्ट बना लेता है, रिजेक्शन रिजेक्शन सपोर्ट रिजेक्शन, और अब फिर से दोस्तों क्या कर रहे हैं, वो अपना जो डिमांड एरिया था वो डिमांड एरिया को दोस्तों ब्रेक करने की सोच रहे हैं, क्योंकि इतना दौड़े इतना दौड़े कि दोस्तों थक गए, और थकने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहीं पर वो बैठ गए।
अब इसके आगे जाने की उनकी इच्छा नहीं हो रही है, ठीक है। तो अब देखने वाली बात यह है कि अगर ये जो डिमांड एरिया है, ठीक है, बत्तीस सौ पचास का, ये ब्रेक तो हो चुका है, ब्रेकडाउन तो मिल चुका है, तो गिरावट कहाँ तक आएगी दोस्तों, अब ये देखने वाली बात है, ठीक है। तो अब ये पॉइंट को तो आप नोट कर लीजिए, अभी पैंतीस सौ रुपये के लेवल को भी नोट कर लीजिए, ये एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है, ये एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है, क्योंकि दोस्तों ब्रेकडाउन आ चुका है तो अब ये सपोर्ट नहीं रहा, अब ये रिजेक्शन में कन्वर्ट हो चुका है। और बढ़िया से ये दोनों पॉइंट को लगा के वॉच करिए कि कहाँ तक वो नीचे आ रहा है, क्योंकि दूर दूर तक दोस्तों कोई सपोर्ट लेवल नहीं है, कोई रिजेक्शन पॉइंट नहीं है, ठीक है। जो रिजेक्शन पॉइंट है वो ऊपर छूट गए जो मैंने आपको बता दिए। इस हिसाब से एशियन पेंट को वॉच करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कंपनी देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो है सात सौ इक्यासी रुपये पैंतालीस पैसे। स्टॉक आज की डेट में डेढ़ परसेंट भागा है। इसका प्रीवियस क्लोज था लगभग सात सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे, ओपन होता है सात सौ बहत्तर रुपये पंचानवे पैसे, हाई लगाता है सात सौ छियासी रुपये साठ पैसे और लो लगाता है सात सौ इकहत्तर रुपये दस पैसे। कंपनी का मार्केट कैप है अट्ठाईस हज़ार करोड़ का, पी अर्निंग रेशियो भी बहुत अच्छा, डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छा। उसके साथ ही बावन बिग का हाई भी देख सकते हैं ग्यारह सौ अड़सठ का, बावन बिग का लो छः सौ अड़सठ का, ठीक है। एक महीने की मैं बात करता हूँ, ये देखिए एक महीने में इनकी भी काफ़ी ज़्यादा पिटाई हुई है, लगभग बीस परसेंट की हो चुकी थी, अब ये रिकवर कर गए हैं तो लगभग चौदह परसेंट की बची, मतलब पाँच परसेंट ये रिकवर कर गए हैं। एक साल की मैं बात करता हूँ तो एक साल में इनकी पिटाई हुई दोस्तों लगभग तीस परसेंट की, क्योंकि बावन बिग का हाई आप देख ही रहे हैं क्या है और कहाँ से गिरावट है। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो मज़ा आएगा। ये देखिए कंपनी यहाँ से चालू होती है और यहाँ तक सेम रहती है। दो हज़ार चौदह तक दोस्तों ये अपना एक पेनी रूप धारण किया हुआ था, लेकिन अब मल्टीबैगर रूप धारण कर लिया है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात कर रहे हैं दोस्तों आरती इंडस्ट्री लिमिटेड की, जो कि एक केमिकल इंडस्ट्री में काम करती है, एक फार्मा इंडस्ट्री में काम करती है। और अब अपना जो फार्मा बिजनेस है वो क्या करने वाली है दोस्तों, डीमर्ज करने वाली है, ठीक है। जिसका रिकॉर्ड डेट भी आप बोल सकते हैं कि काफ़ी करीब आ चुका है, ठीक है। और आपको तो पता ही है कि कितने शेयर पे कितने शेयर मिलेंगे, ऑलरेडी इसके ऊपर पूरा डिटेल वीडियो हमने बना दिया है और एक बार हम बना देंगे। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अब चलते हैं और इसका भी टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आरती इंडस्ट्री का भी चार्ट पैटर्न ओपन किया, डेली कैंडल लगाया हूँ। अब देखिए आरती इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ से गिरना चालू हुआ था, यहाँ से, ठीक है। एक हज़ार रुपये के लेवल को कुछ समय के लिए इसने डिमांड एरिया बनाया, लेकिन वो नहीं बन पाया, नहीं बन पाया, यहाँ से भी नहीं बन पाया, काफ़ी बड़ी गिरावट। गिरावट के बाद दोस्तों सात सौ रुपये के लेवल को सपोर्ट बनाया। अब देखिए पूरा जून का मंथ जो था वो सपोर्ट लिया, जुलाई में भी पहले हफ्ते तक वो सपोर्ट लिया और फिर ऊपर गया। अब ऊपर गया ना तो उसको पता था कि ये वाला लेवल मेरा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, ठीक है। ये कौन सा एरिया है, ये आठ सौ रुपये का एरिया है। सपोर्ट ऊपर भागा, रिजेक्शन नीचे गिरा, ब्रेकआउट देने के बाद दोस्तों काफ़ी दिन तक आप देख सकते हैं पूरा अगस्त मंथ इसने क्या किया, आठ सौ रुपये के लेवल पे टाइम बिताया, ठीक है, आप देख सकते हैं। फिर ब्रेकआउट मिला, फिर इस एरिया में आया। कौन से एरिया में आ गया था दोस्तों, एक साइकोलॉजी या बोल सकते हैं कि आप एक डिमांड एरिया में आ गए थे, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं यही देखने को मिला। और यहाँ पर भी ये और गिरावट, और गिरावट के बाद फिर से वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो उसके सामने काफ़ी बड़ी चुनौती होगी दोस्तों इस लेवल को पार करना, ऊपर के साइड में मतलब ब्रेकआउट देना। अगर फेल होता है तो प्रेशर जनरेट होगा और फिर यहाँ पर आके सपोर्ट लेगा, ठीक है। अगर ब्रेकआउट मिलता है तो दोस्तों नौ सौ रुपये के लेवल को फिर वो रिजेक्शन लेगा। तो नौ सौ रुपये का लेवल, आठ सौ रुपये का लेवल और सात सौ रुपये का लेवल, ये तीनों लेवल अभी की कंडीशन में दोस्तों इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखते हैं कि कंपनी का क्यू टू का नंबर कैसा आता है और डी मर्जर की जो प्रोसेस है वो तो अभी थोड़ी लंबी है, रिकॉर्ड डेट तो इसी महीने की है, लेकिन डी मर्जर की जो प्रोसेस है वो लगभग दो तीन महीने में कंप्लीट होगी, मतलब ये साल के अंत तक हो जाएगी। तो अभी तो काफ़ी दूर है, लेकिन जब तक तो इसको पूरा प्राइस के साथ ट्रेडिंग करना होगा। जब वो प्राइस अलग हो जाएगा तो इसका भी प्राइस अलग हो जाएगा, ठीक है, जबकि बात अलग रहेगी, लेकिन अभी की बात और कुछ है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है इनको नोट कर लीजिए। तो दोस्तों ये था आप लोगों के लिए दो बेहतरीन कंपनियों के रिलेटेड अपडेट। देखिए यहाँ पर मैंने खाली नॉलेज के लिए आप लोगों को अपडेट दिया है, ये नहीं है कि मैं इन पॉइंट पे आपको बाय या सेल करने का बोल रहा हूँ। बहुत सारे इन्वेस्टर ऐसे रहते हैं दोस्तों जो परेशान हो जाते हैं, जिनका हेल्प पैसे देने के बाद भी नहीं हो पाता है मार्केट में, ठीक है। मुंह बोली रकम दे देते हैं, लेकिन दोस्तों मार्केट में जो वो चाहते हैं उनको नहीं मिलता है। तो इसीलिए दोस्तों हम क्या करते हैं, वो चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर बताते हैं कि आपका माइंड फ्रेश रहे, आपको यहाँ पर एजुकेशन मिल पाए, ठीक है। तो वही चीज़ हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। तो बाय सेल का उम्मीद हमसे मत रखिएगा, ठीक है। और ऐसा अगर नॉलेज चाहिए तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि डेली बेसिस पर से बेहतरीन नॉलेज हम आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे और तरह तरह के स्टॉक भी हम आपको अपडेट करेंगे, जिनको हम, जिसको आप फोकस में रख सकते हैं, जिनके रिलेटेड स्टडी भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था अपडेट और थैंक यू.